नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पीयूष है, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat। जो मैंने थंबनेल लगाया उसमें कुछ हद तक सच्चाई है। अगर आप आगे रुकेंगे तो पता चलेगा इसमें क्या है, क्या ट्विस्ट है, क्या ट्रिक है। Subramanian Swamy साहब का इंटरव्यू हुआ Business Today के साथ। उनसे पूछा गया कि अगर आप फाइनेंस मिनिस्टर होते या आपको डिसीजन मेकिंग में रखा गया होता या फिर किसी तरीके से इस पॉलिसी में आपका भी कंट्रीब्यूशन होता तो आप क्या करते? जो यूनियन बजट आने वाला है दो हज़ार बाईस तेईस का अभी हाल ही में, तो आपकी क्या राय होती, आप क्या चेंजेस चाहते? तो Subramanian Swamy ने हमेशा की तरह और हर बार उनका एक स्टैंड रहता है, एक कुछ स्टैंड कॉमन है, आपने पहले भी सुना होगा। उन्होंने कहा, और इस पर मैं चाहता हूँ आप भी अपनी राय दीजिए, कमेंट में बताइए। उन्होंने कहा कि ये जो पैंडमिक चल रहा है, सरकार को चाहिए कि इस पैंडमिक तक जब तक सब कुछ ठीक ना हो जाए, normal पे ना आ जाए, ट्रैक पे ना आ जाए, तब तक income tax अबॉलिश कर दें, हम income tax ना लें। और अगर सब कुछ अच्छे रिजल्ट आते हैं इसके अबॉलिश करने के, तो एक टाइम तक वो कंटिन्यू रखें, उसको वापस से ना करें कि नहीं नहीं फिर से टैक्स पे टैक्स देते जाओ। ठीक, ये बहुत अच्छा स्टेप होता। आप भी बताइए अपने, आ, सबकी भाई अपनी राय होती है, अपना ओपिनियन होता है। फिर आगे उन्होंने कहा कि जो इंटरेस्ट रेट है वो मैं बारह से घटा के नौ कर देता, और जो फिक्स्ड डिपॉजिट, जैसे जो आपका लोन पे इंटरेस्ट जो बारह परसेंट लगता है उसमें नौ कर देता, और फिक्स्ड डिपॉजिट पे जो इंटरेस्ट रेट आपको मिलता है वो छः से नौ कर देता बढ़ा के, ताकि ये मोटिवेट करता लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सेव करने का। और स्वामी साहब का ये अपना स्टैंड है, ये उनका मत है अपने टेक्निकल एनालिसिस के बाद, क्योंकि वो economist हैं, मैथमेटिशियन हैं, और उनका पुराना इतिहास रहा है, कहाँ कहाँ पढ़ाने गए हैं, कहाँ कहाँ प्रोफेसर रहे हैं। तो उनका कहना है कि ये हमारे हाथ में है, ये हमारी सीमाओं में आता है, इसके हम केपेबल हैं। और उन्होंने कहा कि एक टाइम पे हम लोग जीडीपी का 36 परसेंट बचा लिया करते थे और 80 परसेंट उसका आता था हाउस होल्ड इंडस्ट्री से, और आज की डेट में 36 गिर के 31 हो चुका है। और इसका मतलब ये है कि आपका इन्वेस्टमेंट भी गिर चुका है और इन्वेस्टमेंट सेविंग से ही आता है। जाहिर सी बात है, अगर कहीं भी, चाहे सरकार हो चाहे घर हो, अगर आपके पास सेविंग्स होंगी तभी आप इन्वेस्ट कर पाएंगे। और आगे सुझाव ये भी दिया कि नितिन गडकरी को मैं ये कहता कि आप जितनी ज़्यादा हो सके रोडें बनाइए, जैसे आप बना रहे हैं, काम कर रहे हैं, डबल स्पीड पे आप काम करिए, हम आपको फाइनेंस करेंगे, नोटें प्रिंट करें, तमाम चीज़ें। पर उन्होंने कहा कि जितना हो सकता है सरकार रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने में मदद करती। और इस सवाल के अंत में स्वामी साहब एक थोड़ा सा इल्ज़ाम भी लगाते गए सरकार में कि 2016 के बाद से जीडीपी का जो दर है, ग्रोथ रेट जो है, वो आठ से तीन पे आ चुका है, अगर आप सही तरीके से कैलकुलेट करें। इससे कुछ लोगों के मन में normal से सवाल उठेंगे, जैसा Business Today ने भी पूछा, उनके पत्रकार ने भी पूछा, और कि अगर इनकम टैक्सेस कलेक्ट नहीं होंगे तो सरकार का रेवेन्यू कहाँ से आएगा। सरकार या Bharat कह दें अभी उस स्टेज पे नहीं है कि बहुत रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, बहुत सोर्सेज हैं वगैरह वगैरह, सबके पास एक कॉमन सवाल होता है। उसके हिसाब से स्वामी साहब ने कहा कि सरकार के पास अन्य रिसोर्सेज भी हैं। उन्होंने कहा कि जैसे टू जी के लाइसेंस हैं, कोल के ऑक्शनिंग है, ये सब करेंगे तो अभी जो टू जी का पहला ऑक्शनिंग हुआ उनके हिसाब से उसकी ही अकेले की कलेक्शन 4 लाख करोड़ है। मतलब ये कहना चाहते हैं कि कई सोर्सेज और हैं जहाँ से सरकारें पैसा ले सकती हैं अगर हम ये ढील दे दें तो। खैर मुझे नहीं पता सरकार Subramanian Swamy साहब की कितनी सुनेगी, कई मामलों में सुनती है और उनका एक बहुत समय से इल्ज़ाम भी रहा है या फिर इच्छा भी रही, एम्बिशन भी रहा है कि उनको फाइनेंस मिनिस्टर बनाया जाए, ऐसा वो कई बार जाहिर कर चुके हैं। किन कारणों से सरकार उनको नहीं बना रही मुझे नहीं पता, किन कारणों से उन्हें बनना चाहिए इसके कई टेक्निकल और लॉजिकल और उनके आर्गुमेंट्स भी ऐसे हैं, उनके पास चीज़ें हैं करने की, उनके पास विजन है देश के लिए। मुझे नहीं पता भविष्य में क्या होगा, उनकी कितनी उम्र बची है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्यों नहीं बना रहे मुझे नहीं पता। लेकिन Subramanian Swamy साहब की इस बात पे जो मैंने आपके सामने रखी, क्योंकि वो भाजपा के मेंबर भी हैं, क्योंकि उन्होंने इतने बड़े-बड़े केसेस लड़े, इतनी बड़ी-बड़ी मुहिम चलाई, इतने बड़े-बड़े लोगों को जेल भिजवाए, इतने बड़े-बड़े एक्सपोज, इतने बड़े-बड़े करप्शन एक्सपोज किए, उनका इतना कंट्रीब्यूशन देखते हुए सरकार, करंट गवर्नमेंट, और क्योंकि जनता के हित में भी है, मोदी सरकार को एक बार जनता के दबाव में ही सही, जनता के हित के लिए ही सही, एक बार इस बात पे विचार करना चाहिए अपने ब्यूरोक्रेट्स से, जितने भी प्रोफेसर्स हैं, जितने भी डिप्लोमेट्स हैं, जो भी लोग हैं, बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल लोग हैं, अपनी कमेटी में चाहे बाहर चाहे जैसे भी, एक रिसर्च करवाएं, एक पैनल बिठाएं और देखें कि कितना पॉसिबल है आज के सिनेरियो में, कितना फिजिबल है, कितना हम इसको धरातल पे देख सकते हैं और Bharat के लिए कितना अच्छा है। आप बताइए कि अगर आपको कल से पता चले कि अचानक से मोदी सरकार ने 8 बजे अनाउंसमेंट कर दिया कि मित्रों income tax नहीं रहा, आपको कैसा लगेगा उस वक्त? क्या आप चाहते हैं ये होते हुए देखना चाहते हैं? तो कमेंट में बताइए, वीडियो को शेयर करिए, इस बात को आगे तक पहुंचाइए और सरकार से मांग करिए कि 2024 के चुनाव में ये मुद्दा हो। होगा तो कैसा लगेगा आपको इस वीडियो में बताइए कमेंट में। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर आप नए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर अभी तक आपने नहीं किया तो कुछ नहीं आता है यहाँ पे तक। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।